hello friends, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. Friends, आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ एक निटिंग की डबल कलर की डिज़ाइन जो कि बहुत ही इजी है और दिखने में बहुत सुंदर लगती है। ये आप देख सकते हो, ये इस तरीके से दिखती है। ये इसकी राइट साइड है डिज़ाइन की और ये डिज़ाइन की रॉन्ग साइड है। रॉन्ग साइड से इसकी लुक इस तरीके से आती है। ये जो डिज़ाइन है ये आप बच्चों के, लेडीज़ के किसी भी project पे डाल सकते हो, जैसे cap, sweater, cardigan, frock, top, kurti, jacket. आप अपनी मन चाहे किसी भी project पे इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकती हैं। ये जो डिज़ाइन है ये चार चार के मल्टीपल फंदों में चलती है और लास्ट में आपको तीन फंदे एक्स्ट्रा रखने होते हैं, तभी ये डिज़ाइन आपके project पे इस तरीके से एडजस्ट हो जाएगी। चार के मल्टीपल देख लीजिए, चार फंदे गिन लीजिए, उसके बाद फिर से चार, फिर से चार, इस तरीके से करते हुए आपको फंदे डालते हुए जानी है और लास्ट में आपको तीन फंदा एक्स्ट्रा रखने होंगे, तभी ये डिज़ाइन आपकी project पे इस तरीके से सेट हो जाएगी। और ये जो डिज़ाइन है ये चार सिलाई की डिज़ाइन है। इन्हीं चार सिलाई को आपको बार बार रिपीट करते हुए जानी है, बस आपको इसकी जगह चेंज करनी है ताकि इसकी जो लुक है इस तरीके से आए। तो और ये जो डिज़ाइन है ये सीधी साइड से स्टार्ट होती है। अगर आप बॉर्डर के बाद फंदे बढ़ाना चाहती हो तो आपको उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लेनी है और सीधी साइड से आपकी डिज़ाइन स्टार्ट हो जाएगी। आप अपने मन चाहे किसी भी कलर में इसे बना सकते हैं। दो कलर में मैंने इस तरीके से रेड एंड वाइट कलर का कॉम्बिनेशन रखा है और आप अपने मन चाहे किसी भी दो कलर में इसे बना सकते हैं। एक आप डार्क कलर ले लीजिए और एक लाइट कलर। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको इसमें बताऊंगी ताकि बॉर्डर के बाद जो सिलाई स्टार्ट होगी वो मैं आपको यहाँ से बता दूंगी, आपको बनाने में आसानी हो इसलिए। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर बॉर्डर में फंदे डाल के थोड़ा सा मैंने इस तरीके से एक सीधे एक उल्टे का बॉर्डर बना लिया है और चार चार के मल्टीपल देख लीजिए, दो चार, फिर से चार, फिर से चार, फिर से चार, चार और लास्ट में तीन फंदे एक्स्ट्रा मैंने रखे हैं। चार चार मल्टीपल मैंने यहाँ पर ट्वेंटी फंदे ले लिए हैं और तीन फंदे एक्स्ट्रा। टोटल मेरे इस सिलाई में अभी ट्वेंटी थ्री फंदे हैं। तो अब मैं यहाँ से धागा चेंज करूँगी। मैंने आपको जो है इस तरीके से येलो और क्रीम कलर से बताऊँगी, बाकी आप अपने हिसाब से इसमें कलर लगा सकती है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने क्रीम कलर का धागा जो है वो जॉइंट कर ली है। मैं आपको बॉर्डर के बाद इसलिए बता रही हूँ ताकि जब भी आप कोई भी project बनाएं तो बॉर्डर के बाद जो इस डिज़ाइन को अप्लाई करनी है वो कैसे करनी है। इस सिलाई को जो है पहली सिलाई जो हम अब बनाएंगे सीधी तरफ से, इससे आपको फिर से रिपीट नहीं करनी है, इससे बस आपको बॉर्डर के बाद रिपीट करनी है। ये जो एक सिलाई है सीधी साइड से, इसको आपको एक ही बार रिपीट करनी है, वो भी स्टार्टिंग में। तो ये जो है यहाँ पर मैंने ऐड कर ली है और इससे हम जो है दो फंदे सीधे बनाएंगे वाइट कलर से, एक और ये दो, इस तरीके से दो फंदे सीधे बना लेंगे सेकंड कलर से। उसके बाद एक दो तीन फंदे हम बिना बुने इस तरीके से स्लिप कर लेंगे, बिना बुने उतार लेंगे इसको। फिर से एक फंदे हम जो है चौथा वाला फंदा इसे हम सीधा बनाएंगे। ये देखिए, ये दो फंदे छोड़ के यहाँ से यहाँ तक जो फंदे हैं, चार फंदे हैं, इन्हीं चार फंदों की ये डिज़ाइन है। उसके बाद फिर से हम तीन फंदे स्लिप करेंगे, एक दो और ये तीन, चौथा वाला फंदा हम सीधा बनाएंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, फिर चौथा वाला फंदा हम सीधा बनाएंगे। उसके बाद फिर से तीन फंदे स्लिप करेंगे, चौथा वाला फंदा हम सीधा बनाएंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे और लास्ट के दो फंदे आपको सीधे बनानी है वाइट कलर से, जो भी कलर आप ऐड करना चाहते हो उससे। तो ये डिज़ाइन की पहली सिलाई जो है ये बेसिक सिलाई है, इसी को जो है आपको बार बार रिपीट नहीं करनी है। उसके बाद जो सिलाई उल्टी तरफ से स्टार्ट होगी वहाँ से हमें काउंट करनी है, तो इसे हम यहाँ पर छोड़ देंगे। उसके बाद आ जाइए उल्टी साइड से दूसरी जो सिलाई है वो। अब देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से हमारी डिज़ाइन स्टार्ट होगी, इससे हम काउंट करेंगे। यहाँ से जो उल्टी साइड से जो सिलाई स्टार्ट होगी वो हम काउंट करेंगे। तो यहाँ से हमें चार सिलाई बनानी है। तो पहले हमने जो फंदे बनाए हैं उनको हम उल्टा बनाएंगे। देखिए कैसे, इस तरीके से ऊन हमारी आगे की तरफ ही रहेगी और इन दोनों को हम जो है बनाएंगे इस तरीके से उल्टा, ऊन पीछे की तरफ ले जाएंगे। ऊन आपको पीछे की तरफ लेके जानी है। और ये जो हमने बिना बुने उतारे हैं तीन फंदे, इनको आप फिर से इस तरीके से स्लिप कर दीजिए। एक, दो, तीन, ये हमने बिना बुने उतार ली है। ऊन हम आगे की तरफ लाएंगे और ये जो एक फंदा हमने बनाई है इसको हम उल्टा बनाएंगे। ऊन फिर से हम पीछे ले जाएंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, ऊन आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। इस तरीके से आपको इस सिलाई को पूरा कंप्लीट करनी है। ऊन पीछे ले जानी है, तीन फंदे को स्लिप करनी है, ऊन आगे लानी है, एक फंदा उल्टा बनानी है। ऊन पीछे, तीन फंदा स्लिप करेंगे, ऊन आगे, एक फंदा उल्टा। आपके जितने भी फंदे हैं आपको इसी तरीके से बनाते हुए इस रो को कंप्लीट करनी है। और लास्ट के दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने पहली जो उल्टी साइड से सिलाई है वो कंप्लीट कर ली है। हमने जो सीधी तरफ से सिलाई बनाई उसे हम काउंट नहीं करेंगे। उल्टी साइड से जो सिलाई हमने स्टार्ट की है वो हमारी पहली सिलाई है। और हमने चार चार के मल्टीपल फंदे इसलिए रखे हैं और लास्ट में तीन फंदे ताकि हमारी स्टार्टिंग और लास्ट का सेम रहे। उसके बाद देखिए ये हमारी डिज़ाइन की जो है दूसरी सिलाई सीधी तरफ से, ठीक है, क्योंकि हमने सीधी तरफ से जो एक सिलाई बनाई है उसे हम काउंट नहीं करेंगे। हमें दो सिलाई के बाद धागा चेंज करनी है। हमने दो सिलाई बना ली है, अब अब हम यहाँ पर धागा चेंज करेंगे। देखिए इस तरीके से ये जो हमने बेस कलर लगाई है इससे इससे हम इस पूरे सिलाई को सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरीके से सीधा सीधा बनाते हुए अब हम इसको पूरा कंप्लीट कर लेंगे। ये जो हमने बिना बुने उतारा है इसे भी हम सीधा बनाएंगे और ये जो हमने बिन के उतारे है इसे भी हम सीधा ही बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने सीधी सिलाई पूरा सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट कर ली है। अब आ जाइए उल्टी साइड से, इस सिलाई को भी आपको पूरा उल्टा उल्टा ही बनानी है। एक एक फंदे को ऐसे करके ऊन आगे की तरफ ला के उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करनी है।
देखिए फ्रेंड्स, उल्टी सिलाई भी हमने पूरा उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर ली है। अब आ जाइए सीधी तरफ से, यहाँ पर हमें थोड़ा सा ध्यान से बनानी है। देखिए कैसे हम बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब हम ये जो फंदा हमने बनाई है पहली सिलाई में, इससे और इसके दो दो साइड से जो दो फंदे हैं आप देख सकते हो, ये तीन फंदे छोड़ के ये जो पहला वाला फंदा है आप देख सकते हो यहाँ पर, इससे और इसे छोड़ के ये जो पहला वाला फंदा है इससे पहले हमें जो है डिज़ाइन को सेट करना है। यहाँ से हमें डिज़ाइन स्टार्ट करनी है। तो इस फंदे को, पहला फंदे को हम जो है सीधा बना लेंगे वाइट कलर से। अभी हमें धागा चेंज करनी है तो हम इस तरीके से एक फंदा इस कलर से बना लेंगे और एक दो, इन दो को हम इस तरीके से बिना बुने स्लिप कर लेंगे, मतलब इसको हम बनाएंगे नहीं। उसके बाद ये देखिए ये जो तीन फंदे हैं, ये बीच वाला फंदा हमें काउंट करनी है, इसके दोनों साइड से फंदे छोड़ के अगला वाला जो फंदा है ये वाला, इससे हम इस तरीके से बनाएंगे। जो हमने धागा आगे की तरफ से लाई थी तो ये हमारा लूप इस तरीके से दिखेगा। तो इसके नीचे से सिलाई को ऐसे डालेंगे, ऐसे डाल के और सीधा ऐसे बनाएंगे। अब थोड़ा ध्यान से देखिए तो आपकी समझ आ जाएगी। इसके नीचे से हम फंदे को निकालेंगे और ऊपर का जो फंदा है उसे हम गिरा देंगे, तो ये इस तरीके से बनेगी। उसके बाद देखिए ये जो हमने पहले फंदे बनाए हैं इनको हम बिना बुने स्लिप कर लेंगे। एक दो तीन, इन तीन फंदों को हमें बिना बुने स्लिप कर लेनी है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये जो फंदा है ये आप देख सकते हो, इसका ये बना हुआ फंदा है, इससे पहले जो फंदा है इसे छोड़ के इसके अगले वाले फंदे के नीचे से ऐसे सिलाई को डालेंगे ऐसे और इसको ऐसे सीधा बना देंगे, नीचे की तरफ से लाएंगे और इसको उतार देंगे। ये देखिए इस तरीके से। फिर से हम तीन फंदे स्लिप करेंगे, दो तीन। आपको स्लिप तीन फंदा यहाँ से काउंट करनी है। देखिए ये बीच में रहनी चाहिए, उसके दो साइड से आपको दो फंदे रखने हैं, तो इस वाले फंदे को स्लिप करनी है, ऐसे आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद नीचे से सिलाई डालेंगे और ऐसे करके सीधा बनाएंगे, इनको स्लिप करेंगे, नीचे से सिलाई को इस तरीके से डालेंगे, ऐसे फंदे को निकालेंगे और गिरा देंगे। तीन फंदे स्लिप करेंगे, नीचे से सिलाई को डालेंगे, इसको ऐसे निकालेंगे और गिरा देंगे। और ये जो दो फंदे हैं इन्हें हम इस तरीके से यहाँ पर भी हमने स्लिप किया, लास्ट में भी हमें स्लिप करनी है, एक दो, और लास्ट का फंदा एक्स्ट्रा इसे हम सीधा बना देंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारी जो है चार सिलाई की डिज़ाइन कंप्लीट हो गई है। अब फिर से हमारी डिज़ाइन स्टार्ट होगी। आपको बस इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी जो सिलाई है वो ध्यान से बनानी है ताकि इसकी जो जगह है वो सही से आ जाए। और अगर हम इस तरीके से बनाएंगे तो इसकी लुक ऐसे आएगी।
इस तरीके से। तो अब आ जाइए फिर से यहाँ पर उल्टी साइड से फिफ्थ रो, इसको आपको रिपीट करते हुए जानी है। जो चार सिलाई मैंने आपको बताई है इसी को आपको बार बार रिपीट करते हुए जानी है। तो फिफ्थ रो में हमें क्या करना है, देखिए जो पहला फंदा है इसे हम उल्टा बनाएंगे, ऊन पीछे की तरफ ले जाएंगे। जो हमने बिना बुने उतारे हैं फंदे सेम वैसे ही उतारनी है। यहाँ पर ये जो दो फंदे हैं ये हमने उतारे हैं, ऊन हमारा जो है पीछे की तरफ होनी चाहिए ताकि फंदा वहाँ से निकल के आए। तो ये जो फंदा है इसे हम बिना बुने इस तरीके से उतार लेंगे। उसके बाद ऊन आगे की तरफ लाएंगे, ऐसे ऊन आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, ऊन पीछे जो तीन फंदे हमने ऐसे ही उतारे हैं इनको हम फिर से ऐसे ही स्लिप कर लेंगे, ऊन हमारा पीछे की तरफ होनी चाहिए। उसके बाद फिर से ऊन आगे की तरफ लाएंगे, फिर से ये जो फंदा है इसे हम उल्टा बनाएंगे, ऊन पीछे, इस फंदे को, इन तीन फंदों को स्लिप करेंगे, ऊन आगे, एक फंदा उल्टा, ऊन पीछे, तीन फंदे को स्लिप करेंगे, ऊन आगे, एक फंदा उल्टा। इसी तरीके से आपको इस सिलाई को कंप्लीट कर लेनी है। तीन फंदे को स्लिप करेंगे, ऊन आगे की तरफ लाएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे और लास्ट के जो है ऊन पीछे ले जाके दो फंदे स्लिप करेंगे और लास्ट का एक स्टिच इसे हम उल्टा बना देंगे। अब फिर से हमें जो है यहाँ पर धागा चेंज करनी है। ये देखिए दो सिलाई हमारी बन गई है। फिर से हम यहाँ पर धागा चेंज करेंगे, जो आपकी बेस कलर होगी उसका फिर से दो सिलाई सीधा उल्टा बना लीजिए। इस तरीके से धागा चेंज करके सीधी तरफ से सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट करनी है और उल्टी साइड से उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करनी है। तो मैं इस तरीके से दो सिलाई कंप्लीट कर लेती हूँ, सीधा और उल्टा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो सिलाई इस तरीके से प्लेन बना ली है सीधा उल्टा करके, जो मैंने आपको नीचे बताई है वैसे ही। तो मेरी जो सिलाई है वो उल्टी साइड से स्टार्ट हुई थी डिज़ाइन की, फिफ्थ सिलाई, फिर सीधी साइड से सीधी सिलाई सिक्स सिलाई, फिर उल्टी साइड से उल्टी सिलाई जो है सेवेंथ रो, और अब है यहाँ पर एट, एट रो जो है स्टार्ट होगी। अब हम डिज़ाइन को थोड़ा सा चेंज करेंगे। तो देखिए वो हम कैसे करेंगे। पहले तो हमने जो है एक फंदा सीधा बनाने के बाद दो फंदे स्लिप किए थे, लेकिन अब हम यहाँ पर स्लिप नहीं करेंगे। ये जो फंदा है इसे हम सीधा ही बनाएंगे। इस तरीके से व्हाइट कलर लेंगे। अब हम यहाँ पर धागा चेंज करेंगे, फिर से इसे हम सीधा बनाएंगे। अब देखिए ये जो हमारी बुना हुआ फंदा है इससे पहले इस फंदे को और इसे छोड़ेंगे। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, ये जो बुना हुआ फंदा है इसके दो साइड से दो फंदे छोड़ने हैं और इसके बीच में से जो फंदे आएंगे उसको आपको इस तरीके से सिलाई को नीचे से की तरफ से डाल के ऐसे डालनी है और सीधा इसको निकालनी है। ये देखिए फिर से जो तीन फंदे इन्हें हम बिना बुने स्लिप करेंगे, एक दो और ये तीन। और ये देखिए ये जो बीच वाला फंदा है इसके नीचे से ऐसे सिलाई को डालेंगे और इसे सीधा बनाएंगे ऐसे। फिर से तीन फंदे स्लिप करेंगे, दो तीन, और इसके नीचे से सिलाई को ऐसे डालेंगे, इसको हम सीधा बनाते हुए नीचे की तरफ से आएंगे और इसको ऐसे निकालेंगे और ऊपर का फंदा गिरा देंगे। फिर तीन फंदे स्लिप करेंगे ऐसे, नीचे से सिलाई को डालेंगे ऐसे अंदर से डाल के और ऐसे इसको निकालेंगे, ऐसे सीधा बना देंगे। फिर से तीन फंदे स्लिप करेंगे, ऐसे नीचे से सिलाई डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से लास्ट तक हम बना लेंगे ऐसे, और लास्ट का फंदा हम सीधा बना देंगे। तो इन्हीं को आपको बार बार रिपीट करते जानी है। फिर से हमारी डिज़ाइन उल्टी साइड से स्टार्ट होगी, जैसे हमने बताई है। देखिए कैसे, थोड़ा सा मैं आपको फिर से बता देती हूँ। जो फंदे हमने बनाए हैं उससे हम उल्टा बनाएंगे ऐसे उल्टी साइड से, और जो फंदे हमने उतारे हैं इनको हम उन पीछे की तरफ ले जाके फिर से स्लिप कर लेंगे, उतार लेंगे। उन आगे एक फंदा उल्टा, उन पीछे तीन फंदों को स्लिप करेंगे, फिर उन आगे एक फंदा उल्टा। इस तरीके से फिर से हमारी डिज़ाइन स्टार्ट हो जाएगी। देखिए इसी को आपको रिपीट करते हुए जानी है। फिर से दो सिलाई येलो कलर से, या आप जो भी बेस कलर रखना चाहते हो उससे बना लीजिए, सीधा उल्टा करके फिर इस तरीके से आप इस, इसको बनाते हुए जाइए। देखिए फ्रेंड्स, जब आप इसको बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे तो इसकी लुक इस तरीके से आएगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कितना प्यारा सा ये डिज़ाइन है, कितना सुंदर लग रहा है ये। मैंने दो कलर में आपको बता दी है, येलो कलर में भी और रेड कलर में भी। सेम इस तरीके से आप बना सकते हो किसी भी कलर में, और इसे आप किसी भी project पे अपने मन चाहे डाल सकते हो। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। चैनल पर आप अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिएगा आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा। Thank you.